Good morning everyone. अच्छा बच्चे, कल हमने इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी हमने शुरू किया था और उसमें मैंने आपको एक स्टेटमेंट बताई थी कि इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी बेटा निकालनी कैसे है। तो एक बार हम वो स्टेटमेंट दोबारा देख रहे हैं बेटा। Computation of income from house property. तो बेटा ग्रॉस एनुअल वैल्यू कैसे निकालनी है, मैंने आपको कुछ स्टेप्स बताए थे बेटा। आज मैं एक क्वेश्चन भी आपको कराऊंगा, लेकिन फिलहाल जीएवी हमारा हो गया। अब जीएवी में से माइनस करना होता है बेटा म्यूनिसिपल टैक्सेस। इस पे मैं आपसे थोड़ा सा डिस्कशन कर रहा हूँ, ध्यान से देखना है बेटा। अच्छा मेरे साथ आओ बेटे। म्यूनिसिपल टैक्सेस बेटा, म्यूनिसिपल टैक्सेस को हम हाउस टैक्स भी कहते हैं और म्यूनिसिपल टैक्सेस को हम प्रॉपर्टी टैक्स भी कहते हैं। ठीक है बेटा, इसमें ना मेन बस दो बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी है म्यूनिसिपल टैक्सेस में, और वो क्या है। म्यूनिसिपल टैक्सेस का डिडक्शन आपको मिलेगा only on paid basis. Very very important बेटा, म्यूनिसिपल टैक्सेस का डिडक्शन आपको मिलेगा only on paid basis. Sir इसका मतलब समझा दो, मैं अभी समझाता हूँ बेटा एक एग्जांपल से। बेटा मैं आपको पाँच साल का डेटा दे रहा हूँ, फिफ्टीन सिक्सटीन का, सिक्सटीन सेवनटीन का, सेवनटीन एटीन का, एटीन नाइनटीन का और नाइनटीन ट्वेंटी का। बेटा पाँच साल का आपको मैं डेटा दे रहा हूँ। हर साल का म्यूनिसिपल टैक्स था ट्वेंटी थाउजेंड पर एनम, हर साल का। तो म्यूनिसिपल टैक्स था आपका ट्वेंटी थाउजेंड पर एनम। ठीक है बेटा। बच्चे अब हुआ क्या, मैंने, मैंने फिफ्टीन सिक्सटीन का म्यूनिसिपल टैक्स पे नहीं करा, नॉट पेड। मैंने सिक्सटीन सेवनटीन का भी पे नहीं करा, नॉट पेड। सेवनटीन एटीन का भी मैंने पे नहीं करा, Not paid. 18-19 का भी बेटा मैंने पे नहीं करा, not paid. लेकिन बेटा मैंने क्या करा, मैंने 19-20 में, 19-20 में मैंने 19-20 का म्यूनिसिपल टैक्स 20,000 रुपए तो पे करा ही करा, मैंने पिछले 4 सालों का म्यूनिसिपल टैक्स भी कौन से ईयर में पे कर दिया, 19-20 में। मतलब 19-20 में मैंने टोटल कितने सालों का म्यूनिसिपल टैक्स पे किया है, एक तो 19-20 का, ठीक है, और प्लस पिछले 4 सालों का, मतलब 15-16 का भी 19-20 में पे करा, 16-17 का भी, 17-18 का भी, 18-19 का भी और 19-20 का भी। तो बेटा मैंने ना 19-20 में टोटल म्यूनिसिपल टैक्स पता है कितना पे करा बेटा, 20,000 19-20 का और 20,000 के हिसाब से पिछले 4 सालों का, मतलब टोटल 5 सालों का म्यूनिसिपल टैक्स 1 लाख रुपए मैंने पे करा है बेटा 19-20 में। ये बात समझ आई है? तो बेटा आपको गवर्नमेंट क्या कहती है, गवर्नमेंट कहती है अगर आपने, अगर आपने म्यूनिसिपल टैक्स देना था बट दिया नहीं तो आपको इसका डिडक्शन नहीं मिलेगा। मतलब 15-16 में मैंने म्यूनिसिपल टैक्स पे करना था बट नहीं करा, नो डिडक्शन इन 15-16। आपको 15-16 में इसका डिडक्शन नहीं मिलेगा क्योंकि आपने म्यूनिसिपल टैक्स पे नहीं करा है। 16-17 में नो डिडक्शन, पे नहीं करा है। 17-18 में नो डिडक्शन, पे नहीं करा है। 18-19 में नो डिडक्शन, पे नहीं करा है। लेकिन गवर्नमेंट ने कहा जिस साल में आप पे करोगे ना उस साल में पूरा डिडक्शन मिल जाएगा बेटा। तो मुझे बताओ मैंने 19-20 में कितना पे करा, पूरा 1 लाख पे कर दिया, तो आपको डिडक्शन इन 19-20 मिलेगा ऑफ रुपीस 1 लाख। पूरे 1 लाख रुपए का डिडक्शन आपको मिल जाएगा 19-20 में।
तो मेरे ख्याल से बेटा पॉइंट सिंपल था। म्यूनिसिपल टैक्स का डिडक्शन आपको मिलेगा ओनली ऑन पेड बेसिस। तो अगर आपने म्यूनिसिपल टैक्स देना था बट नहीं दिया, नो डिडक्शन। जिस साल में दोगे उस साल में आपको पूरा डिडक्शन मिल जाएगा। तो याद रखना म्यूनिसिपल टैक्स का डिडक्शन सिर्फ पेड बेसिस पे है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना ये। कॉपी करो इसे, फिर एक बात और बताऊंगा। कर लिया बेटा? अच्छा, अब दूसरी बात इसमें पता क्या है? दूसरी बात है deduction only if paid by owner. Deduction only if paid by owner. Sir इसका क्या मतलब हुआ बेटा? एक बात याद रखना, मुझको, मुझको, मैं ओनर हूं बेटा हाउस प्रॉपर्टी का, मुझको डिडक्शन म्यूनिसिपल टैक्स का सिर्फ तभी मिलेगा अगर वो म्यूनिसिपल टैक्स मैंने पे करा है बेटा अपनी जेब से। अगर मेरे टेनेंट ने म्यूनिसिपल टैक्स पे करा है ना बेटा, तो याद रखना उसका डिडक्शन मुझको नहीं मिलेगा। तो मुझको डिडक्शन सिर्फ तभी मिलेगा अगर वो म्यूनिसिपल टैक्स मैंने पे करा है। अगर मेरे टेनेंट ने म्यूनिसिपल टैक्स पे करा है ना, तो उसका डिडक्शन मुझको नहीं मिलेगा। ठीक है बेटा, चलो कॉपी करो इसे, फिर एक छोटी सी बात आपको और बतानी है। करें एक छोटी सी बात और बेटा, देखो नोट्स पे आओ बेटा, ये देखो म्यूनिसिपल टैक्स सेक्शन 23 पढ़ो जरा। Municipal tax shall be deducted on paid basis. तो म्यूनिसिपल टैक्स का डिडक्शन बेटा पेड बेसिस पे ही मिलेगा। तो अगर म्यूनिसिपल टैक्स ड्यू है but not paid, no deduction. तो जिस साल में पे करोगे उसी साल में आपको डिडक्शन म्यूनिसिपल टैक्स का मिलेगा, नहीं तो नो डिडक्शन। ठीक है। अच्छा दूसरी बात, municipal tax should be deducted only when paid by the owner. If they are paid by the tenant the same should not be deducted. तो याद रखना म्यूनिसिपल टैक्स का डिडक्शन मुझको मतलब ओनर को तभी मिलेगा जब ओनर ने पे कराए। अगर ओनर के बिहाफ पे टेनेंट ने पे कर दिया ना तो नो डिडक्शन।
ठीक है। और एक तीसरी बात और आ जाती है, छोटी सी बात है, if property situated outside India then tax levied by municipal corporation of that country is deductible. तो बेटा बात भी सिंपल है ना, सुनो, मेरी बेटा मेरी एक हाउस प्रॉपर्टी है, ठीक है, जो पता है कहां पर सिचुएटेड है बेटा, यूएस में सिचुएटेड है, ठीक है, और उस हाउस प्रॉपर्टी से बेटा मुझको आता है रेंट आता है, ठीक है। तो बेटा कौन सा म्यूनिसिपल टैक्स लोगे, जो यहां का है? नहीं बेटा यहां का थोड़ी ना लेना है। प्रॉपर्टी जब यूएस में सिचुएटेड है तो कौन सा वाला म्यूनिसिपल टैक्स माइनस करोगे, जो यूएस के लॉस के हिसाब से है। अब फॉर एग्जांपल यूएस के लॉस के हिसाब से म्यूनिसिपल टैक्स बनता है डॉलर फाइव हंड्रेड, तो कितना माइनस करोगे बेटा, डॉलर फाइव हंड्रेड माइनस करोगे। बात समझ आई? तो अगर मेरी प्रॉपर्टी आउटसाइड इंडिया सिचुएटेड है तो म्यूनिसिपल टैक्स कौन सा लोगे, जो उस कंट्री के लॉज के हिसाब से है, ना कि इंडिया के लॉज के हिसाब से। जब प्रॉपर्टी आउटसाइड इंडिया सिचुएटेड है तो म्यूनिसिपल टैक्स भी कौन सा लोगे, जो उस कंट्री के लॉज के हिसाब से है। तो सिंपल सा था बेटा। तो अब बताओ बेटा मेरे को, मेरा ग्रॉस एनुअल वैल्यू आ गया, ठीक है, मेरा म्यूनिसिपल टैक्स आ गया। बेटा gross annual value minus municipal tax मेरी क्या आ गई, नेट एनुअल वैल्यू आ गई बेटा, नेट एनुअल वैल्यू आ गई। अब नेट एनुअल वैल्यू में से आपको माइनस करने हैं दो डिडक्शंस अंडर सेक्शन 24। एक है standard deduction under section 24 A at the rate of flat 30%। Sir ये 30% किसका होगा बेटा, ये 30% होगा एनएवी का, what ever be the NAV, ठीक है। तो एनएवी अगर फॉर एग्जांपल हजार रुपए है तो हजार पे 30%, 300 रुपए का स्टैंडर्ड डिडक्शन। बेटा एक बात याद रखना, एक बात याद रखना, एनएवी अगर जीरो है, एनएवी अगर जीरो है या एनएवी बेटा नेगेटिव है, ठीक है, तो बेटा स्टैंडर्ड डिडक्शन जीरो ही आता है। नेगेटिव पे, नेगेटिव पे स्टैंडर्ड डिडक्शन नहीं आता है बेटा, standard deduction can not be negative, ठीक है। तो अगर नेट एनुअल वैल्यू जीरो है तो जीरो पे 30%, जीरो। अगर एनएवी नेगेटिव है तो नेगेटिव पे 30% मत कर देना बेटा, स्टैंडर्ड डिडक्शन जीरो ही रहेगा।
तो याद रखना स्टैंडर्ड डिडक्शन जीरो होगा अगर एनएवी जीरो है या एनएवी बाय चांस नेगेटिव है। मैं थोड़ा सा आपसे ना डिस्कशन करता हूं बेटा, आओ मेरे साथ, हेडिंग लिखो मेरे साथ, स्टैंडर्ड डिडक्शन अंडर सेक्शन बताओ 24A, ठीक है। अब सुनना मेरी बात, ये स्टैंडर्ड डिडक्शन क्यों दिया जाता है मैं थोड़ा सा आपको बेटा समझाता हूं। ये देखो बेटा, एक पर्सन है मिस्टर ए, ठीक है बेटा, वो ओनर है, वो ओनर है एक हाउस प्रॉपर्टी का, वो ओनर है एक हाउस प्रॉपर्टी का, ये उसकी हाउस प्रॉपर्टी है बेटा जिसका वो ओनर है, ठीक है। अब मुझे एक बात बताओ बेटा, हाउस प्रॉपर्टी पे ड्यूरिंग द ईयर आप बहुत सारे बेटा खर्चे आप इंकर करते हो। मैं क्या कहा बेटा मैंने, आप during the year house property पे बहुत सारे क्या इंकर करते हो बेटा, खर्चे इंकर करते हो। जैसे सर, जैसे आपने हाउस प्रॉपर्टी का इंश्योरेंस करवाया, इंश्योरेंस का खर्चा, हाउस प्रॉपर्टी की रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस का खर्चा, ठीक है, अदर्स। तो during the year, during the year आप हाउस प्रॉपर्टी पे बहुत सारे बेटा क्या इंकर करते हो, एक्सपेंसेस इंकर करते हो। जैसे आपने हाउस प्रॉपर्टी का इंश्योरेंस करवाया, हाउस प्रॉपर्टी की मरम्मत करवाई, और भी खर्चे बेटा आपने इंकर करे, ठीक है बेटा। अब मैं गवर्नमेंट से एक बात पूछना चाहता हूं, मैं गवर्नमेंट से एक बात पूछना चाहता हूं कि क्या, क्या इन खर्चों का, क्या इन खर्चों का आप मुझको डिडक्शन दोगे क्या while computing income from house property? मैंने हाउस प्रॉपर्टी का इंश्योरेंस प्रीमियम पे करा, तो क्या मुझे इंश्योरेंस प्रीमियम का डिडक्शन मिलेगा जैसे म्यूनिसिपल टैक्स का मिला था? क्या इंश्योरेंस प्रीमियम का मिलेगा? अच्छा, मैंने हाउस प्रॉपर्टी की मरम्मत करवाई, ठीक है, रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस करवाई, क्या रिपेयर और मेंटेनेंस के खर्चे का मुझको डिडक्शन मिलेगा क्या जैसे म्यूनिसिपल टैक्स का मिला था? ये मैंने गवर्नमेंट से पूछा बेटा, गवर्नमेंट ने क्या कहा कि आपको इन खर्चों का डिडक्शन नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा। मैंने कहा भाई क्यों नहीं मिलेगा, मुझे क्यों इन खर्चों का डिडक्शन नहीं मिलेगा? गवर्नमेंट कह रही है हिसाब कौन रखेगा, हिसाब कौन रखेगा कि आपने कितने का इंश्योरेंस पे करा, कितने का रिपेयर और मेंटेनेंस पे करा, कितने के मिसलेनियस एक्सपेंसेस हैं, हिसाब कौन रखेगा उन खर्चों का? हम तो नहीं रख सकते हिसाब। तो गवर्नमेंट ने कहा ठीक है, हम आपको डिडक्शन दे देंगे, बट, बट आपको डिडक्शन मिलेगा फ्लैट 30% ऑफ एनएवी। आपको डिडक्शन मिल जाएगा फ्लैट 30% ऑफ एनएवी। मतलब एक्चुअल में आपने खर्चा, एक्चुअल में आपने खर्चा इंश्योरेंस पे, रिपेयर्स और मेंटेनेंस पे, अदर एक्सपेंसेस जितना मर्जी करा हो एक्चुअल में, उसको छोड़ो, हिसाब नहीं मेंटेन रखा जा सकता। हम आपको फ्लैट 30% ऑफ एनएवी का डिडक्शन दे रहे हैं। तो अगर आपकी एनएवी 1000 है तो 1000 पे फ्लैट 30%, 300 रुपए का आपको डिडक्शन मिल जाएगा इन खर्चों का, whatever be the actual expenditure incurred. तो एक्चुअल में आपने कितना खर्चा किया है भाड़ में गया, ठीक है, हमें उससे मतलब नहीं है। हम आपको फ्लैट 30% ऑफ एनएवी का क्या दे रहे हैं, डिडक्शन दे रहे हैं। तो मुझे एक बात बताओ, सम अप करो, मुझे बताओ गवर्नमेंट ने स्टैंडर्ड डिडक्शन क्यों दिया है? ठीक है, basically standard deduction is a deduction in respect of expenses incurred on house property. तो हाउस प्रॉपर्टी के रिस्पेक्ट में आपने जो खर्चे इंकर करे हैं उसका डिडक्शन गवर्नमेंट दे रही है in the form of standard deduction. और फ्लैट कितना है, 30% ऑफ एनएवी। बेटा गवर्नमेंट का कहना भी सही है, गवर्नमेंट कह रही है हिसाब कौन रखेगा कि आपने इंश्योरेंस कितना दिया, रिपेयर और मेंटेनेंस पे कितना खर्चा हुआ, अदर सन्ड्री एक्सपेंसेस कितने, हिसाब कौन रखेगा, हम नहीं रख सकते हिसाब। तो आप एक काम करो, फ्लैट 30% का डिडक्शन ले लो ऑफ एनएवी, ठीक है, irrespective of actual expenditure incurred. आपने एक्चुअल में कितना खर्चा किया है छोड़ो उसे, फ्लैट 30% का डिडक्शन ले लो ऑफ एनएवी। इसलिए बेटा आपको दिया जाता है स्टैंडर्ड डिडक्शन, ठीक है, कॉपी करो इसे। फिर मैं बेटा आपको एक क्वेश्चन करा रहा हूं।
चलो करें क्वेश्चन। देखो बेटा क्वेश्चन बेटा, इसका लिंक आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप डाउनलोड कर लेना। क्वेश्चन नंबर वन देखो बेटा, तीन हाउस हैं बेटा, तीन हाउस प्रॉपर्टी हैं, म्यूनिसिपल वैल्यू दे रखी है, फेयर रेंट दे रखा है, स्टैंडर्ड रेंट दे रखा है, एक्चुअल रेंट पर मंथ दे रखा है, period of vacancy, municipal taxes for the year, municipal taxes paid, compute income under the head house property of all three properties. चलो आपको निकालनी है income under the head house property. Statement बनाओ, statement showing, statement showing income from house property, statement showing income from house property. तीन हाउस हैं, लिखो हाउस वन, हाउस टू और हाउस थ्री, तीन हाउस है, ठीक है। सबसे पहले आएगी तीनों की ग्रॉस एनुअल वैल्यू, जीएवी, लिख लो यहां तक, फिर हम जीएवी निकालेंगे बेटे। चलो करें, आओ मेरे साथ वर्किंग नोट बनाओ। Calculation of gross annual value, calculation of gross annual value, तीन कॉलम बना लो, हाउस वन, हाउस टू और हाउस थ्री। बेटा याद करो मैंने आपको कल स्टेप्स लिखवाए थे जीएवी निकालने के। अच्छा, पहला स्टेप था calculate expected rent, calculate expected rent. बेटा ये एक्सपेक्टेड रेंट का फॉर्मूला क्या था? बेटा एक्सपेक्टेड रेंट का फॉर्मूला था म्यूनिसिपल वैल्यू और फेयर रेंट, दोनों में से जो भी हायर है, दोनों में से जो भी हायर है, बट limited to standard rent. Municipal value और फेयर रेंट दोनों में से जो भी हायर है but limited to standard rent. ठीक है, कॉपी करो यहां तक, फिर देखना शुरू करते हैं। चलो आओ मेरे साथ क्वेश्चन पे, देखो ध्यान से देखना है बेटा। पहले हाउस वन का म्यूनिसिपल वैल्यू वन लाख और फेयर रेंट वन फोर्टी, दोनों में से जो भी हायर है, तो कौन सा आ रहा है बेटा हायर? वन फोर्टी आ रहा है। ठीक है, फिर, फिर but limited to standard rent. अब उसने क्या कहा, ये जो वन फोर्टी आ रहा है ना, ये स्टैंडर्ड रेंट से वन ट्वेंटी से ज्यादा नहीं होना चाहिए। अब बताओ ये वन फोर्टी तो वन ट्वेंटी से क्या है, ज्यादा है, तो बताओ कि फर्स्ट स्टेप के हिसाब से बेटा आंसर क्या आएगा, वन ट्वेंटी। मैंने कल आपको लिखवाया था बेटा, एक्सपेक्टेड रेंट किसी भी हालत में स्टैंडर्ड रेंट से ज्यादा नहीं हो सकता, उससे कम है तो ठीक है, बट स्टैंडर्ड रेंट को एक्सीड नहीं कर सकता। तो वन ट्वेंटी आ गया एक्सपेक्टेड रेंट। अच्छा आओ जरा हाउस टू पे, म्यूनिसिपल वैल्यू वन फिफ्टी और वन एट्टी दोनों में से जो भी हायर है, तो वन एट्टी हायर आ रही है but limited to standard rent. और बेटा स्टैंडर्ड रेंट कितना है, टू लाख, मतलब ये वन एट्टी टू लाख से ज्यादा नहीं हो सकता, तो टू लाख से ज्यादा है भी नहीं बेटा, तो एक्सपेक्टेड रेंट वन एट्टी आ गया बेटा। एक्सपेक्टेड रेंट स्टैंडर्ड रेंट से ज्यादा नहीं हो सकता, उससे कम हो सकता है। ठीक है, और तीसरा म्यूनिसिपल वैल्यू टू लाख और फेयर रेंट टू फोर्टी, दोनों में से जो भी हायर है, टू फोर्टी हायर आ रहा है but limited to standard rent, और बेटा स्टैंडर्ड रेंट है ही नहीं, तो स्टैंडर्ड रेंट को इग्नोर कर दो, टू फोर्टी आ जाएगा बेटा, इग्नोर कर देना स्टैंडर्ड रेंट को, नहीं है टू फोर्टी। यह आपका स्टेप वन आ गया। ठीक है, अब देखो मेरा स्टेप टू क्या है। स्टेप टू है एक्चुअल रेंट निकालो और उसमें से माइनस कर देना अनरियलाइज्ड रेंट, उसमें से अनरियलाइज्ड रेंट आप क्या कर देना, माइनस कर देना। तो चलो एक्चुअल रेंट देखते हैं बेटा। ये देखो एक्चुअल रेंट है ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज पर मंथ। कल वाली क्लास याद करोगे बेटा, मैंने आपको कहा था एक्चुअल रेंट हमेशा ट्वेल्व मंथ्स का आता है एक्सेप्ट एक केस के। और वो केस क्या था, अगर आपकी house property during the year self occupied है, अगर during the year self occupied है तो उस केस में actual rent can be less than twelve months, नहीं तो हमेशा ट्वेल्व मंथ्स का होगा। और बेटा इस क्वेश्चन में ना सेल्फ ऑक्यूपाइड के बारे में कुछ नहीं दे रखा है, ठीक है, तो ट्वेल्व मंथ्स का लेना, तो बारह हजार रुपए पर मंथ, तो ट्वेल्व मंथ्स का one forty four minus unrealised rent बेटा नहीं है अभी, नील, तो सेकेंड स्टेप के हिसाब से आ गया वन फोर्टी फोर। चलो हाउस टू का करो, सेवनटीन फाइव हंड्रेड एक मंथ का, तो ट्वेल्व मंथ्स का two lakh ten thousand minus unrealised rent अभी नहीं है, तो सेकेंड स्टेप आ गया टू लाख टेन थाउजेंड। फिर third step twenty one thousand per month, तो ट्वेल्व मंथ्स का two fifty two, two fifty two minus unrealised rent है नहीं, तो सेकेंड स्टेप के हिसाब से आ गया टू फिफ्टी टू। लो बेटा ये आपका सेकेंड स्टेप हो गया। अब थर्ड स्टेप था स्टेप वन और स्टेप टू दोनों में से जो भी हायर है, तो बेटा स्टेप वन के हिसाब से वन ट्वेंटी, स्टेप टू के हिसाब से वन फोर्टी फोर, दोनों में से जो भी हायर है वन फोर्टी फोर हायर आ गया। फिर स्टेप वन और स्टेप टू दोनों में से जो भी हायर है टू लाख टेन थाउजेंड हायर आ गया, और स्टेप वन और स्टेप टू दोनों में से जो भी हायर है तो टू फिफ्टी टू हायर आ गया। लो ये आपका थर्ड स्टेप हो गया। और बेटा फोर्थ स्टेप था step three minus loss due to vacancy. अब ये देखना बेटा, पहले बताओ स्टेप थ्री के हिसाब से कितना आया, वन फोर्टी फोर माइनस, चेक करना, हाउस वन का पीरियड ऑफ वैकेंसी निल है, मतलब हमारा हाउस वन पूरे साल में वेकेंट नहीं रहा। अब जब वेकेंट ही नहीं रहा तो नुकसान भी नहीं हुआ, निल। तो जीएवी आ गई 144। ठीक है, अब स्टेप, अब हाउस टू का करो। स्टेप थ्री के हिसाब से आया two lakh ten thousand minus vacancy है वन मंथ की, मतलब एक मंथ के लिए आपका हाउस वेकेंट रहा। तो एक मंथ में अगर वेकेंट ना रहता तो सत्रह हजार पाँच सौ का किराया आपकी जेब में आता। तो कितने रुपए का नुकसान हो गया बेटा? सत्रह हजार पाँच सौ रुपए का नुकसान हो गया आपको। वन नाइंटी टू फाइव हंड्रेड, ये आपकी जीएवी। ठीक है, और थर्ड स्टेप थ्री 252 माइनस, देखना कितने महीनों के लिए वेकेंट रहा, सिक्स मंथ्स के लिए वेकेंट रहा है। एक मंथ का आप इक्कीस हजार लेते हो तो छह महीने का एक लाख छब्बीस हजार रुपए का नुकसान हो गया आपको, एक लाख छब्बीस हजार रुपए का नुकसान। तो ये आ गया एक लाख छब्बीस हजार रुपए जीएवी। बस ये आपकी ग्रॉस एनुअल वैल्यू होगी बेटा। कॉपी कर लो इसे। क्लियर हुआ बेटा चारों स्टेप्स? कॉपी करो। चलो यहां पर लिखना मेरे साथ, जीएवी हाउस वन की 144, हाउस टू की 192,500 और हाउस थ्री की 126। अब जीएवी में से आप माइनस करते हो म्यूनिसिपल टैक्सेस। चलो देखो जरा municipal taxes, municipal taxes for the year है 20% ऑफ म्यूनिसिपल वैल्यू, और म्यूनिसिपल वैल्यू है 1 लाख, तो 1 लाख का 20% मतलब 20,000 के म्यूनिसिपल टैक्सेस हैं, और पे भी कितने हुए 20,000। तो आपको डिडक्शन पेड बेसिस पे ही मिलता है बेटा, जितना पे होगा उतने का डिडक्शन मिल जाएगा। तो पूरा 20,000 पे हो गया तो पूरे 20,000 रुपए का डिडक्शन मिल जाएगा। फिर हाउस टू, हाउस टू में पे करा 80,000 रुपए, तो डिडक्शन कितने का मिल जाएगा बेटा? 80,000 का। पेड बेसिस पे 80 पे करा तो 80 का डिडक्शन, और हाउस थ्री का 30 पे करा तो कितने का डिडक्शन? 30 का। लो बस।
तो मेरी नेट एनुअल वैल्यू 124 आ गई हाउस वन की, one lakh eleven, one lakh twelve thousand five hundred house two की और 96,000 हाउस थ्री की। ये मेरी नेट एनुअल वैल्यू आ गई। क्लियर हुआ? अब बताओ इसमें से आप माइनस करते हो standard deduction at the rate of 30%। 30% किसका? एनएवी का। करो 1,24,000 का 30%, 37,200। तो मेरी इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी आ गई 86,800। ठीक है, और हाउस टू का करो 1,12,500 का 30%, 33,750। तो इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी आ गई 1,12,500, 78,750। और हाउस थ्री की 96,000 का 30%, 28,800। तो हाउस थ्री की आ गई 67,200। बस ये आपकी बेटा इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी आ गई। सब बताओ बेटा मेरे को समझ आया ये वाला केस, कॉपी कर लो इसे, बाकी बेटा नेक्स्ट लेक्चर में कवर करते हैं। मेरे ख्याल से बेटा सबको क्लियर हुआ है पक्का? चलो बाकी नेक्स्ट लेक्चर में कवर करते हैं। Till then thank you.